मौला जट, मौला ने मौलाना मारे तो मौला नहीं मारता। कुछ अच्छी बातें, कुछ बुरी बातें सारी करूंगा। पहले तो जी मैं स्टोरी के बारे में बताऊं, वही स्टोरी वही है जैसी पहले की थी, और बड़ी फैंटास्टिक किस्म की, बड़ी फैंटेसाइज्ड किस्म की स्टोरी है, यानी गैरत और वो मुझे अब सब आपको याद होगा स्टोरी का, आप तो मेरे से कोई पाँच छह साल बड़े हैं। <laughs> हमें नाइनटीज में, हम नाइनटीज में कहते थे ये सुल्तान राही गंडासा कल्चर, ये सैनमे ने खराब किया, सैनमे ने खराब किया, हमारे सैनमे के बेड़ा गर्क कर दिया, you know. So there was a, और वो नाइनटी की वो, वो क्या उनसी फ्यूजी कलर, फौजी कलर जिसे बोलते हैं, एगफा कलर, फौजी कलर वो कहते थे, बड़ी अजीब सी होती थी। ठीक है, okay. So I think the original one 88 90 में बनी थी।
सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन और 80 में।
ओह अच्छा, इतनी पुरानी है। ओह ओके, फेयर इनफ।
जी।
अच्छा फिर तो बहुत पुरानी है। एनीवे, तो खैर वो मैंने नाइनटीज में देखी थी और मुझे बिल्कुल, I am sorry, मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं, मुझे तो हैरत नहीं है कि उन्होंने उसका रीमेक कैसे बना दिया। ओके, अब क्या हुआ, तो बड़ा एक मेडिवल टाइम्स में दिखाया है, यानी पुराने वक्तों का पंजाब दिखाया है, जहां पे फ्यूडलिज्म है, वॉरलॉर्डिज्म है, वगैरह वगैरह, और एक बस्ती है गांव वालों, उसके अंदर लीड हीरो है फवाद खान, उनका नाम मौला जट है, जो उनका एंटागनिस्ट है, उसमें एक नूरी नाथ है, वो हमजा अली अब्बासी ने प्ले किया। मूवी मेरा ख्याल कोई दो घंटे पैंतालीस पचास मिनट की है, और शुरू में मुझे ऐसे लगा कि मूवी इन्होंने थोड़ी सी ड्रैग कर दिया, लेकिन जब वो क्लाइमेक्स पे पहुंचती है तो उसका आई आई वैल्यू it, क्योंकि वो जो कैरेक्टर की जो डेवलपमेंट है ना, वो डेवलपमेंट होती है सही तरीके से। क्योंकि फिर मैं बाद में सोच रहा था कि अगर वो एक आधे वो सीन निकाल दिए जाते तो शायद जो जो क्लैश होना है एंड में जाके, शायद वो उसमें उतनी ताकत या मजा ना रहता। तो अगर आपको शुरू में लगे भी शुरू में कि थोड़ा सा ड्रैग हो गया, तो आई थिंक इट्स फॉरगिवेबल, मेरा मेरा ख्याल से वो ठीक है। um, जो फवाद खान की जो एक्टिंग है, I don't know, मुझे कोई इतनी कोई फवाद खान की उसमें कुछ अच्छे मोमेंट्स थे एक्टिंग के, उनके कैरेक्टर के, लेकिन कुछ मोमेंट्स मुझे बड़े ऑर्डिनरी लगे। I am sorry to say that. लेकिन मूवी की पेस uh, मेरा ख्याल एक घंटे के बाद काफी तेज होने लग जाती है, बल्कि इंटरमिशन पे जाके असल काम होता। और मैंने कहा ये आज इंटरमिशन कौन करता है?
<laughs>
<laughs>
में होता है।
हाँ, नहीं 10 मिनट रोक दी बीच में। मैं कहा ये क्या है?
अच्छा।
<laughs> मैं अब क्या करूँ सिनेमा में बैठ के?
<chuckles>
यानी वो लॉर्ड ऑफ the rings साढ़े 3-3 घंटे की होती है। तो बट एनीवे उनका वो अ, ट्रेडिशन है तो उन्होंने कहा चले जी उसको चलाएँ। अच्छा ये विजुअल इफेक्ट्स जो है वो बड़े अच्छे हैं। जो उसकी सिनेमेटोग्राफी है वो बड़ी अच्छी है, ड्रोन फुटेज बड़े अच्छे हैं। आई मीन अ, देख के मैंने कहा ओह! ओके। आई थिंक ये पाकिस्तान और जो उसके फाइट सीक्वेंसेस हैं वो भी बड़े अच्छे हैं। थोड़ा-सा जो जो एक टीवी सीरीज़ थी स्पार्टकस और उसका मिला-जुला आपको लगता है, विच इज़ गुड सिनेमेटोग्राफी जो है वो अच्छी है। अम, ले आपको यानी आप एन्जॉय करेंगे, आप कहेंगे ओह ओके। यानी पहले जब भी मैंने मैंने ज़्यादा पाकिस्तानी मूवीज़ नहीं देखी, एक मैंने देखी थी पंजाब नहीं जाऊँगी और अम, एक वो थी एक्टर इन लॉ मूवी देखी थी। Actor in law was actually very nice, उसके अंदर वो पूरी भी थे। That was a nice movie, उसमें वो फहद मुस्तफ़ा की एक्टिंग बड़ी अच्छी थी, वरना उसके ज़्यादा उसके लाहौर नहीं जाऊँ के बाद एक और आई थी मेरा ख्याल इस्लामाबाद नहीं जाऊँगी something, that was very bad.
लं लंदन नहीं जाऊँगा।
अच्छा वो नहीं देखी मैंने। अम, तो एनीवे तो ये जो थी ओके वो दो मूवीज अच्छी थी, मैंने कहा ओके फाइन, अ, लेकिन उसके बाद इसका बड़ा नाम सुना था ना, और ये पिछले कोई 3-4 सालों से डब्बे में पड़ी हुई थी, दिस इसने आना था बहुत पहले।
जेंडर चेंज। हुँ।
अम, तो इसकी सिनेमेटोग्राफी वगैरह ना, Bilal Lashari done a very good job. तो जब मैंने देखी तो मैंने कहा ओह ओके, अब ये अगर मैं किसी अपने इंडियन फ्रेंड को बताऊँगा ना कि देखा ना जरा जाके, तो you will, आपको ऐसा नहीं लगेगा नहीं यार जैसे यू नो ये क्या है। And I think it's done quite a decent amount of business, कोई 100 करोड़ का उसने बिजनेस कर लिया मेरा ख्याल, which is I know not, not much by Bollywood standard. I think Bollywood के तो पाँच छह सौ सात सौ करोड़ तक चली जाती है, बट
हाँ। नहीं, लेकिन हॉलीवुड के लिए दैट्स अ बिग मनी है। सॉरी ब लॉलीवुड के लिए।
लॉलीवुड के लिए हाँ ये, ये कोई बनता है मेरा ख्याल कोई आई थिंक 7 और 8 million, even that is a lot million dollars.
हाँ।
तो, तो ये तो थी जी इसकी मूवी की ओके। लेकिन जो इसमें जो दो कैरेक्टर्स थे, I am sorry to I mean I I can't help but say कि और जो आप जब आप ये मैं सिर्फ इसको टॉक अप इसलिए नहीं कर रहा बिकॉज यू नो लाइक आप कहेंगे ओ यार ये तो देखो जी हमजा की, और अब, अब मुझे कोई पैसे पूसे किसी से नहीं मिल रहा इस बात के करने के। एक कैरेक्टर है हमजा अली अब्बासी का नूरी नत का, और एक है कैरेक्टर उसके भाई का उसने प्ले किया जिसने, मुझे उसका नाम भूल गया। आई मीन वो दो कैरेक्टर दे बड़े आउटस्टैंडिंग कैरेक्टर प्ले किए दोनों एक्टर्स ने। और जो हमजा अब्बासी ने जो कैरेक्टर प्ले किया ना, I think it was by far the best character.
हुँ।
यानी अगर, अगर मैं मेरे जहन में कोई बड़े-बड़े कैरेक्टर्स आते हैं ना, जहन में जोकर आता, मैं, मैं जैक स्पैरो आता, यू नो, uh, एडवर्ड सिजरहैंड्स आता, यानी कि बड़े क्वर्की किस्म के क्वर्की जो होते हैं characters.
हुँ।
I think he really really overshadowed
बहुत हाँ।
फवाद खान। फवाद खान के कुछ मोमेंट्स ऐसे थे मैं और ये एक्टर की जॉब होती है कि अगर कोई ऐसा सीक्वेंस भी हो जो कि फ्लो नहीं कर रहा तो बड़े जो एक्टर होते हैं वो उसको चेंज करवा लेते हैं या उसमें उसकी फील देते हैं। I mean anyway this is just ये मैं आपको थोड़ी सी एक बता रहा हूँ। मेरी भी दो साल मैंने एक्टिंग की ट्रेनिंग ली थी। लेकिन जो और इवन की मुझे हमजा अली अब्बासी की भी क्योंकि जो जो स्क्रिप्ट राइटिंग थी मुझे लगता है कि अभी it it hasn't gone to that level या शायद maybe I was just comparing that कि अगर आप हॉलीवुड को देखते रहते हैं। लेकिन उसमें हमजा अली अब्बासी को भी कुछ कुछ लाइनें ऐसी थी जहां पे मुझे लग रहा था कि यार I mean ही अगर कोई और होता तो it would have sounded very forced लेकिन उसका जो ओवरऑल कैरेक्टर जो उसने बनाया ना आई थिंक उस कैरेक्टर के अंदर हर चीज फिट होती गई।
हुँ।
और I think this is it will be remembered. I I don't think original की तो I am sorry to say original had no value in my life मेरे लिए जैसे वो ओशंस 11 एक आपको पता है ओशंस 11 की एक ओरिजिनल मूवी भी थी 70s में। It is considered a terrible movie और जो ओशंस 11 के बाद में जो जॉर्ज क्लूनी और ब्रैड पिट की है it's considered a classic.
अच्छा।
तो I think Maula Jatt अगर आप लोग अगर इंडिया में हैं या अगर इंडियन बाहर के मुल्क इंडिया में तो मेरा ख्याल रिलीज नहीं हुई अगर बाहर के हैं तो सिनेमा में जाके जरूर देखिएगा।
हुँ।
I think you will enjoy this very much minus the 10 minute जो इंटरमिशन है I don't know why they do that लेकिन uh, वो एंजॉय करेंगे और I think you will enjoy Hamza Ali Abbasi very much.
<chuckles>
मेरा ख्याल से he is do he he needs to do probably मेरा ख्याल है उनको रिटायरमेंट जो छोड़ दिया ना I think he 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 belongs on the silver screen. वो कैरेक्टर बड़ा जबरदस्त उन्होंने प्ले किया। I don't know if he can do anything like that again.
अ, इसमें एक बात हारिस ये भी है ना अ, इ- ओरिजिनल वाली चलें ख़ैर आपको नहीं पसंद, लेकिन ओरिजिनल वाली में भी ना जो अ, नूरी नाथ का जो कैरेक्टर था ना, जो मुस्तफ़ा कुरैशी ने प्ले किया था, ही आउटडिड सुल्तान राही बाय माइल्स यानी कि ए- वो उसमें ये भी होता है ना कि कैरेक्टर की भी एक जान होती है किसी भी फ़िल्म में।
Oh yeah yeah yeah.
तो वो पोटेंशियल उसने अगर मीट किया मैंने तो ख़ैर नहीं देखी लेकिन जितने भी लोगों का मैंने सुना है तारीफ़ वो हमज़ा अब्बासी की ही कर रहे हैं और उसकी एक वजह मुझे ये लगती है कि शायद वो कैरेक्टर ही अ, स्ट्रॉन्गर है।
हाँ, you are right. वो वाकई से कैरेक्टर I think strong ही है क्योंकि अब देखें जोकर का जो कैरेक्टर होता है, व्हिचएवर जोकर मूवी बैटमैन में है ना, nobody talks about the Batman.
हाँ।
Everyone is focused, fixated on Joker.
हाँ।
और उन्होंने उसी तरह का कैरेक्टर एक हार्ली क्विन का, you know like just because जो क्रेजी जो साइकोपैथिक किस्म का जो बिहेवियर है, I don't know why we get fascinated by that.
बिल्कुल।
लेकिन इसमें एक और चीज जो मुझे बड़ी फैसिनेट की, um, I, I think I, मेरा ख्याल से इसको थोड़ा सा और ईवल बना, इसको ईवल नहीं लगा यानी फॉर एग्जांपल आई मीन आई, मैं इसको स्पॉइलर जोन में नहीं जाना चाहता, लेकिन but I think they should have done थोड़ी सी और, मेरा ख्याल उन्होंने काफी लाशें लूशें गिराई हैं, लेकिन मेरा ख्याल कोई एक आधी थोड़ी सी और भी गिरानी चाहिए थी, एंड एंड I know कि किसकी गिरानी चाहिए थी, लेकिन पता नहीं, I don't want to spoil it for anyone.
हुँ। <chuckles> नहीं, नहीं, ये नहीं बताना ये नहीं बताना प्लीज़ मैंने भी नहीं देखी।
हाँ, नहीं, नहीं, लेकिन ना, नहीं, लेकिन आपको पता, लेकिन आपको स्टोरी का पता होगा वो किधर जानी है, किस तरह एंड होनी है, you know all of that. लेकिन Even towards the end I was like okay चलो जी मजा आएगा। आप you know like बड़ा कम ऐसे होता है कि आप बैटमैन की साइड पे नहीं जोकर की साइड पे जा रहे होते हैं।
हुँ।
You still you know you you want antagonist का काम ही होता है कि he wants to be hated. You do hate the whole system की कौन सी पैरेलल वर्ल्ड में ये गैरत का चक्कर चल रहा है, यहाँ पे बड़े फख्र से कत्ल किया जा रहा है, बड़े फख्र से इसको अच्छा समझा जा रहा है, उसको गैरत का निशान समझा जा रहा है। I don't know, I think एक अजीब, I think they done really well. मुझे वैसे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि पाकिस्तानी सिनेमे में आप इस तरह की कोई हरकत कर सकते हैं। I mean, मेरा ख्याल से अगर पता नहीं पाकिस्तान के सिनेमा में कितनी मूवीज बनती हैं, लेकिन ये डिफाइनिंग मोमेंट होगा इनकी इसका कि इसके इससे पहले का ईरा को ईरा को दूसरी तरह से देखा जाएगा और इसके मौला जट के बाद के ईरा को डिफरेंट तरीके से देखा जाएगा। आप पंजाबी से आए हैं बड़े दिनों बाद।
मुझे एक ज़हन में आ रही थी बात कि ये जैसे आज आप रिव्यू कर रहे थे, मुझे लेडीज़ टीम में भी एक ये एक बात याद आई थी कि आप ये कंटेंट रिव्यू क्यों नहीं करते? क्योंकि हम जो हमारा agnostic atheist point of view है, वो भी तो दुनिया के सामने है। हम म्यूज़िक हमें कौन-सा पसंद है, हम कल्चर को कैसे देखते हैं, हम व्यू रिव्यूज़ वगैरह। तो आप तो इतना आला रिव्यू वगैरह ह्यूमर भी आपका है और मतलब हम हमारा यही क्यों दुनिया की इमेज जाए कि हमें और कोई काम नहीं है एक्सेप्ट हम एक पूरे जीते जागते इंसान हैं।
हाँ, आम करते रहते हैं। हाँ, नहीं ये ये तो मेरे ज़हन में आया तो कर दिया, लेकिन मैं तो वैसे करता हूँ काफ़ी चीज़ों के ऊपर बात। हाँ, फेयर इनफ। हाँ, ज़ाहिर बात है, बल बल्कि हाँ, हाँ, वो किया जा सकता है, लेकिन नहीं इसका
नहीं, जैसे एक रिव्यू प्रॉपर होता है ना।
एक एक प्रॉपर रिव्यू हमने किया था द लेडी ऑफ हेवन पे।
फॉर्मेट ऐसे ही है ना।
हाँ, वो बड़ा आला था।
हाँ, ये
उसका बड़ा डिटेल्ड रिव्यू हुआ था।
हाँ, वो वो
नहीं उस तरह नहीं, वो तो है ना रिलिजियस एंगल से, वैसे ही जैसे आर्ट पे <laughs>
हाँ, वो हाँ। लेकिन उसका मज़ा बड़ा आया था उस रिव्यू।
हज़रत उमर ये द लेडी ऑफ हेवन में हज़रत उमर है ये। ये हमने नहीं बनाया, ये किसी शिया हज़रत ने मूवी बनाई थी, तो उन्होंने दिखाया। नहीं, नहीं अ, हाँ, हम इसके ऊपर वैसे किया जा सकता है। ख़ैर करते होते हैं, मैं भी बल्कि वो बारबेरियंस नेटफ्लिक्स पे आया बड़ा ज़बरदस्त उसका सेकंड सीज़न। अ, मुझे लगता है सेकंड सीज़न जो है टोटली फ़िक्टिशियस है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि वो हकीकत से मैंने तो
क्योंकि मुझे लगता है सर कि सटल एक्टिविज़्म भी ज़रूरी है कि देखें एक तो है ना कि डायरेक्ट, एक है कि सटल भी हम हमारा लाइफ़स्टाइल ये है, हम इस तरह देख रहे हैं, ये भी एक एक्टिविज़्म की ही फ़ॉर्म है रिव्यू करना पॉप कल्चर को भी या बाकी कोई भी किसी चीज़ों को। मेरा मेरा ये ज़ाती ख़्याल है।
हाँ, ये ठीक है। हाँ, सही कह रहे हैं आप। हाँ, करना चाहिए। मैं क्रिकेट को वैसे कर देता होता हूँ कभी-कभार, लेकिन वो भी औखा हो जाता है काम। शुगल हम लगाते रहते हैं। अच्छा, मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे Paypal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए, ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचा सकूँ।